में जिस जिस विषय से प्रश्न पूछे जाएंगे उनको जो है सेक्शन वाइज दिया गया है। हिंदी का एक जगह प्रश्न दिया गया है, अंग्रेजी का एक जगह दिया गया है, साइंस का एक जगह दिया गया है और जीके जीएस और गणित का एक जगह दिया गया है। तो सबसे पहले हम लोग हिंदी वाले सेक्शन को कवर करते हैं। पहला प्रश्न देखिएगा और देखिए आंसर अगर आपको पता है तो आंसर आप कमेंट बॉक्स में भी दे करके बता सकते हैं। देखिए पहला प्रश्न कि बहुत अधिक बोलने वाला व्यक्ति जो है उसको क्या कहा जाता है? तो फ्रेंड्स उसको वाचाल कहा जाता है। ऑप्शन नंबर चार जो होगा इसमें राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि चूरन का तत्सम शब्द है, तो राइट आंसर इसका चूर्ण हो जाएगा। उसके बाद देखिएगा कि ऋषि संज्ञा शब्द से विशेषण शब्द क्या बनेगा, तो ये बनेगा आरस। ठीक है फ्रेंड्स, आरस बनेगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द निषिद्ध का पर्यायवाची नहीं है, बताइए। तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? राइट आंसर ऑप्शन नंबर तीन जो है तम। तम का मतलब होता है अंधेरा। ठीक है फ्रेंड्स, ध्यान रखेंगे। चलिए बाकी जो है निषिद्ध का मतलब रात्रि होता है, बाकी जो है रात्रि का पर्यायवाची शब्द है तम मतलब अंधेरा होता है। तिमिर शब्द का विलोम बताना है, तिमिर शब्द का विलोम आपको बताना है। तो तिमिर शब्द का विलोम आलोक हो जाएगा, ऑप्शन नंबर एक जो है राइट आंसर हो जाएगा। इसमें से देखिए कौन सा वाक्य जो है शुद्ध दिया गया है, शुद्ध वाक्य इसमें से कौन सा दिया गया है ये आपसे पूछा गया है। देखिए सभी को पढ़िएगा। सुरेश के लिए पत्र लिखना है, सुरेश को एक पाती लिखना है, पाती पाती गलत दिया गया है। सुरेश के लिए एक पत्र लिखनी है, ये गलत है। सुरेश के लिए एक पत्र लिखना है। ठीक है, ऑप्शन नंबर इसका जो है चार हो जाएगा। उसके बाद देखिएगा कि बड़ा घर, छोटा आदमी और नीला वस्त्र में विशेष पद कौन कौन से हैं, ये आपको बताना है। तो देखिए ये हो जाएगा विशेष से पूछा गया, जिसकी विशेषता बताई जाए। तो इस घर की विशेषता क्या है, बड़ा है, तो ये विशेष हो जाएगा। छोटा कौन है तो आदमी है, नीला कौन है तो वस्त्र है। तो ये आपका क्या हो जाएगा, घर, आदमी और वस्त्र। तो घर, आदमी और वस्त्र ऑप्शन नंबर तीन में दिया गया है। क्लियर है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि किस क्रमांक के वाक्य में निजवाचक सर्वनाम है, यानी कि इसमें से किसमें निजवाचक सर्वनाम है। तो जिस सर्वनाम में स्वयं का बोध हो उसको निजवाचक सर्वनाम कहा जाता है। तो सब काम मैं अपने आप करूंगा, खुद से करूंगा, देखिए ये निजवाचक होता है। तो right answer option number D हो जाएगा। उसके बाद देखिए यहाँ सब अंग्रेजी स्टार्ट हो रहा है। देखिए क्वेश्चन पढ़िएगा पहले कि on the basis of the given sentence pick out the correct sentence converted in affirmative from the given options. देखिए he did not write a letter, ठीक है, he did not write a letter. अब यहाँ पर देखिएगा निगेटिव है, इस सेंटेंस को आपको जो है कन्वर्ट किस में करना है, तो कन्वर्टेड इन अफर्मेटिव। ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा बताइए। तो देखिए ये हो जाएगा ही रोट ए लेटर। ठीक है, ही रोट ए लेटर, जब इसका आप निगेटिव बनाएगा तो he did not write a letter होगा। तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर एक जो है ये करेक्ट हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए सिंपल पास्ट का ये सेंटेंस है, सब्जेक्ट प्लस क्या होता है, we to होता है, प्लस ऑब्जेक्ट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि एंटोनिम बताना है, विपरीतार्थक शब्द बताना है ऑर्डर का। तो ऑर्डर का क्या होता है, अनुशासन होता है, सुव्यवस्था होता है, ठीक है। और इसका अपोजिट क्या हो जाएगा, तो इसका अपोजिट एनार्की हो जाएगा, ठीक है, अराजकता हो जाएगा, अराजक अराजकता होता है। उसके बाद देखिए इक्यूज का सिनोनिम बताना है, इक्यूज का सिनोनिम बताना है। देखिए इक्यूज मतलब क्या होता है, दोषारोपित होता है, ठीक है, दोषारोपित करना होता है, इक्यूज बोलते हैं ना। तो इसका सिनोनिम बताना है, यानी कि समानार्थी बताना है सब। तो वे वो हो जाएगा आपका क्या, ये हो जाएगा इम्पीच। ऑप्शन नंबर फोर जो होगा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स, ध्यान रखेंगे। चलिए उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं कि यहाँ देखिए find the analogies for illiterate, यानी इलिटरेट जो है ये जुड़ा हुआ है किससे, एजुकेशन से। तो ठीक उसी प्रकार से आपको इसमें से बताना है, बताइए। तो देखिए ये हो जाएगा नाइव और एक्सपीरियंस, इसका मतलब नाइव मतलब नौसिखिया होता है और एक्सपीरियंस का मतलब अनुभवी होता है, ठीक है। देखिए इलिटरेट मतलब जो पढ़ा लिखा नहीं है और एजुकेशन यानी कि शिक्षित। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। उसके बाद देखिएगा कि choose the suitable option that describe the meaning of the word और phrase printed in in the following sentence, ठीक है। देखिए everybody is worried about his bread and butter this day. तो देखिए यहाँ देखिए ब्रेड एंड बटर जो है इसका मतलब क्या होता है, लाइवलीहुड होता है, आपको पता है। तो देखिए राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा, राइट आंसर इसका हो जाएगा मीन्स ऑफ लाइवलीहुड, यानी कि ऑप्शन नंबर चार जो हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बहुत ही आसान आसान क्वेश्चन है। देखिए उसके बाद देखिएगा कोलंबस खाली स्थान है अमेरिका, तो डिस्कवर्ड हो जाएगा ना, इन्होंने अमेरिका की खोज किया था, ठीक है। तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, राइट आंसर इसका हो जाएगा डिस्कवर्ड। उसके बाद देखिएगा कि choose the most suitable preposition, he will acquire खाली स्थान दिया गया the matter, बताइए। तो ये हो जाएगा आपका इक्वायर इनटू, ठीक है। तो यहाँ पर इनटू हो जाएगा, ऑप्शन नंबर तीन जो होगा राइट आंसर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ से आपका सामाजिक अध्ययन स्टार्ट हो रहा है। चलिए भारतीय संविधान की समवर्ती सूची की धारणा किस देश के संविधान से ली गई? समवर्ती सूची की धारणा जो है ये कहाँ से लिया गया है फ्रेंड्स? तो ध्यान रखेंगे ये लिया गया ऑस्ट्रेलिया से। प्रस्तावना की भाषा जो है ये भी ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है। प्रस्तावना का विचार जो है, केवल प्रस्तावना का विचार ये लिया गया है अमेरिका से। प्रस्तावना की भाषा जो है ये ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है। क्लियर है, सबको ध्यान रखिएगा। उसके बाद देखिएगा कि मुंबई का वास्तुविद किन्हें माना जाता है, बताइएगा। सभी ऑप्शन आपको दिखाई दे रहे होंगे, बताइए फटाफट। तो ये माना जाता है नाना शंकर सेठ को। ऑप्शन नंबर चार जो होगा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ध्यान रखेंगे। आभासी वृक्ष रहित विरल वनस्पति कहाँ पाई जाती है? तो फ्रेंड्स ये पाई जाती है कहाँ पर?
बताइए। तो जहाँ पर अत्यधिक ठंड होती है तो टुंड्रा में, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि भूमि कारक को अन्य रूप में जाना जाता है। भूमि कारक को अन्य किस रूप में और जाना जाता है? तो इनको जाना जाता है मृदीय कारक, ठीक है, एडेफिक, ध्यान रखेंगे, मृदा से जो संबंधित है, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि निम्न में से अध्यक्षात्मक यानी कि राष्ट्रपति वाली सरकार किस प्रकार से बनती है? तो राष्ट्रपति शासन जो पद्धति है उसमें जो शक्तियों के पृथक्करण का सिद्धांत है वो उस पर आधारित होती है, ठीक है। और देखिए इसका राइट आंसर जो हो जाएगा, पहले मैं सभी ऑप्शन आपको दिखा देता हूँ। तो देखिए इसमें से हो जाएगा राष्ट्रपति की निश्चित अवधि, बिल्कुल कार्यपालिका तथा विधानमंडल के सदस्यों के बीच कोई दोहराव नहीं, बिल्कुल सही है। राष्ट्रपति का लोकमत द्वारा चुनाव, ये भी सही है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, ठीक है फ्रेंड्स, ध्यान रखेंगे। उपयुक्त सभी निम्नलिखित में से कहाँ जो है स्तूप नहीं है? तो देखिए इसमें स्तूप जो है कहाँ पर नहीं है? सांची में है, भरहुत में है, धमेक में है, रांची में नहीं है। तो ऑप्शन नंबर इसका ए राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक जवाहरलाल नेहरू द्वारा नहीं लिखी गई है? नहीं शब्द लगा हुआ है, ध्यान देंगे। डिस्कवरी ऑफ इंडिया उनकी है, माई एक्सपेरिमेंट विथ ट्रुथ जो है ये महात्मा गांधी जी की है, ठीक है। बाकी जो है ये पूछा जाता है ग्लिम्पसेस ऑफ वर्ल्ड हिस्ट्री किसकी पुस्तक है, तो पंडित जवाहरलाल नेहरू की, ध्यान रखेंगे। ऑप्शन नंबर दो जो हो जाएगा ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। लोकतांत्रिक केंद्रीकरण किसकी महत्वपूर्ण विशेषता है बताइए? तो देखिए ये है साम्यवादी राज्य की, तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा राइट आंसर हो जाएगा साम्यवादी राज्य की, ठीक है। चलिए उसके बाद अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर। देखिए ट्वेंटी फोर कह रहा है कि भारत के संविधान में भारत को किस रूप में वर्णित किया गया है? तो भारत के संविधान में भारत को वर्णित किया गया है किस रूप में? तो ये कहा गया है कि राज्यों का संघ है ये, ठीक है। उसके बाद देखिए छाया मंत्रिमंडल किसकी प्रशासनिक व्यवस्था की विशेषता है? देखिए चार ऑप्शन आपको दिख रहा है ना, बताइए छाया मंत्रिमंडल किसकी प्रशासनिक व्यवस्था की विशेषता है? तो ये है फ्रेंड्स किसकी? छाया कैबिनेट मंत्रिमंडल यानी कि शैडो कैबिनेट जिसको अंग्रेजी में कहा जाता है शैडो कैबिनेट, तो ये ब्रिटेन की है, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा, प्लीज लाइक कर दीजिएगा। देखिए राष्ट्रीय राजमार्ग को किस राष्ट्रीय राजमार्ग को शेरशाह सूरी मार्ग कहते हैं बताइए? तो ये कहा जाता है किसको? राजमार्ग एक को, ठीक है। किसको कहा जाता है फ्रेंड्स? एन एच वन को कहा जाता है। तो देखिए एन एच वन कहाँ पर दिया गया है? तो देखिए ऑप्शन चार में दिया गया है, ठीक है, एन एच वन को कहा जाता है, ठीक है, ध्यान रखेंगे।
चलिए उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से क्या सही नहीं है, सही नहीं पूछा गया है। देखिए यहाँ N M A national monuments authority दिया गया है, पिल पब्लिक इंटरेस्ट लेजिस्लेशन दिया गया है, उसके बाद N G T national growth tribunal, growth नहीं होता है ग्रीन ट्रिब्यूनल होता है, ठीक है, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल होता है। ऑप्शन नंबर डी जो हो जाए, ऑप्शन नंबर सी यानी कि ऑप्शन नंबर तीन जो है ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। एनजीटी की स्थापना 2010 में की गई थी, ध्यान रखेंगे। राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण इसको हिंदी में कहा जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा शिलालेख चालुक्य सम्राट पुलकेशिन द्वितीय से संबंधित है? तो ये है एहोल, ठीक है, एहोल, ऑप्शन नंबर तीन जो है राइट आंसर इसका हो जाएगा। क्लियर है फ्रेंड्स, ध्यान रखेंगे। चलिए हाथी गुफा पूछा जाता है, ये किससे संबंधित है? हाथी गुफा तो खारवेल से संबंधित है। उसके बाद देखिएगा कि ब्राह्मणों पर जजिया कर लगाने वाला दिल्ली का सुल्तान कौन था? तो ये कौन था फ्रेंड्स बताइए? फिरोज तुगलक था। राइट आंसर फिरोज तुगलक हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा पर्ल सिटी के नाम से जाना जाता है? पर्ल सिटी कहा जाता है किसको? तो पर्ल सिटी कहा जाता है हैदराबाद को। ऑप्शन नंबर चार जो हो जाएगा राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए पर्ल सिटी कहा जाता है। उसका देखिएगा केंद्र और राज्यों के बीच केंद्रीय संसाधनों के निर्णय पर परामर्श करने के लिए राष्ट्रपति द्वारा किस निकाय का गठन किया जाता है? अब देखिए यहाँ पर चारों ऑप्शन आपको दिख रहे हैं, टैरिफ आयोग, वित्त आयोग, योजना आयोग और कराधान जांच आयोग। तो फ्रेंड्स ये है वित्त आयोग। आर्टिकल 280 के अंतर्गत जो है वित्त आयोग का गठन करने का अधिकार राष्ट्रपति के पास है। तो ऑप्शन नंबर दो राइट आंसर हो जाएगा। एन के सिंह वर्तमान में जो है पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष हैं। राइडर कप जो है ये किससे संबंधित है? तो राइडर कप गोल्फ से संबंधित है, ठीक है, गोल्फ से संबंधित है राइडर कप, ध्यान रखिएगा आप लोग। गौतम बुद्ध का जन्म स्थान किसके द्वारा अंकित किया जाता है? तो जन्म स्थान को जो है इनको, इनका जो जन्म स्थान है उसको अंकित किया जाता है किसके द्वारा? तो रुम्मिनदेई स्तंभ के द्वारा। तो ऑप्शन नंबर दो जो होगा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स, ध्यान रखेंगे। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स हमारा कि निम्न में से किसने मनसबदारी व्यवस्था का सूत्रपात किया था? तो मनसबदारी व्यवस्था का सूत्रपात अकबर ने किया था, ठीक है, कि किसने किया था? अकबर ने किया था, ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो राइट आंसर इसका हो जाएगा आपका अकबर। उसके बाद देखिए जजिया कर को इसी ने समाप्त किया था। यूरोप में आलू की पैदावार किसने शुरू की थी? तो ये, ये पूछा गया है, तो ये स्पेनिशों ने किया था। स्पेन वासियों के द्वारा यूरोप में आलू का आगमन जो है नई दुनिया से हुआ था। स्पेनिश। कीव किस राष्ट्र की राजधानी है? कीव जो है यह राजधानी है यूक्रेन की, ठीक है, अभी चर्चा में है यूक्रेन, इसीलिए ध्यान रखिएगा। उसके बाद देखिए उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी में किस वर्ष संशोधन किया गया? तो यह संशोधन किया गया किस वर्ष? 1991 में किया गया था, ठीक है, 1991 में किया गया था। तो ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन आज़ाद हिंद फौज का संस्थापक है? आज़ाद हिंद फौज पूछा गया है, तो ये कौन हो जाएंगे? सुभाष चंद्र बोस। ऑप्शन नंबर दो जो होगा राइट आंसर हो जाएगा। आज़ाद हिंद फौज नामक सशस्त्र सेना का गठन 1942 में द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान किया गया था। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा कि भारतीय अशांति का जनक किसे समझा जाता है? तो ये कहा जाता है बाल गंगाधर तिलक को। किसको कहा जाता है? बाल गंगाधर तिलक को। वैलेंटाइन सिरोल ने इनको जो है भारतीय अशांति का जनक कहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा कि ऑब्सीडियन, एंडेसाइट, ग्रेब्रो और पेरोडाइट क्या है? तो देखिए ये जो है फ्रेंड्स ये चट्टान है, आग्नेय चट्टान है। अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा कि जहां कानून नहीं है वहां स्वतंत्रता नहीं है, ये किसने कहा था? तो ये किसने कहा था? ये कहा था जॉन लॉक ने। देखिए इस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक है। आपने बिहार पुलिस का अगर एग्जाम दिया था तो देखिए आपको ध्यान में होगा, जॉन लॉक ने कहा था ये। उसके बाद देखिएगा कि भारतीय दंड संहिता आईपीसी की कौन सी धारा जो है समलैंगिक यानी कि लंपट, गे, उभयलैंगिक और परलैंगिक समुदाय से संबंधित है। आखिरी ऑप्शन इनमें से कोई नहीं है, ठीक है। ऑप्शन नंबर चौथा दिया गया है, इनमें से कोई नहीं। तो बताइए इसमें से राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो राइट आंसर इसका हो जाएगा 377, ठीक है। आईपीसी की धारा 377 संबंधित है। निम्नलिखित में से क्या हम भारत के लोग इस वाक्य से शुरू होता है? तो हमारी प्रस्तावना शुरू होती है। तो देखिए प्रस्तावना कहाँ दिया गया है बताइए। तो देखिए भारत का जो संविधान है ये संविधान ही तो होता है, संविधान की जो प्रस्तावना है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा कि सरकारिया आयोग संबंधित है। सरकारिया आयोग जो है यह संबंधित है केंद्र राज्य का जो आपका आ, ये संबंध है इससे संबंधित है, केंद्र और राज्य के संबंध से सरकारिया आयोग, ठीक है फ्रेंड्स, ध्यान रखेंगे। उन्नीस सौ तिरासी में इसका गठन किया गया था और उन्नीस सौ सतासी में इसने अपनी रिपोर्ट केंद्र सरकार को सौंपी थी। चिटगांव षड्यंत्र नेतृत्व किया था सूर्य सेन ने किया था। किसने किया था? सूर्य सेन ने किया था। ध्यान रखेंगे 22 मई 1930 को इस संघर्ष में 80 सैनिक और 12 क्रांतिकारी मारे गए थे। चिटगांव कहाँ है? तो वर्तमान में ये बांग्लादेश में है। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि भारतीय रिजर्व बैंक का मुख्यालय स्थित है, तो ये मुंबई में है। रिजर्व बैंक की स्थापना पूछा जाता है और राष्ट्रीयकरण पूछा जाता है। का जो स्थापना है ये 5 करोड़ की अधिकृत पूंजी से 1 अप्रैल 1935 को हुई थी और राष्ट्रीयकरण 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को किया गया था, ध्यान रखेंगे। मुंबई में इसका हेडक्वार्टर है। आरबीआई के जो अभी वर्तमान में गवर्नर हैं वो शक्तिकांत दास हैं। भारतीय सांख्यिकी संस्थान की स्थापना की थी, किसने किया था फ्रेंड्स? तो ये किया था किसने? पीसी महालनोबिस ने। किसने किया था? देख लीजिएगा, पीसी महालनोबिस, ठीक है। तो राइट आंसर पीसी महालनोबिस हो जाएगा। राष्ट्रपति द्वारा संसद के दोनों सदनों के लिए कुल कितने सदस्यों को नामित किया जाता है? दोनों सदन के लिए, दोनों सदन पूछा गया है।
बताइए राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? तो देखिए फ्रेंड्स, इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका चौदह, ठीक है। बारह राज्यसभा में और दो जो है लोकसभा में। तो लोकसभा में जो एंग्लो इंडियन का था वो अब ख़त्म कर दिया गया है, ठीक है। तो मेरे हिसाब से वो बारह ही अब इसका आंसर होना चाहिए, ठीक है। बारह राइट आंसर इसका होना चाहिए। अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा कि निम्नलिखित में से कौन सी स्थिति में भारत में आपातकाल नहीं लगाया जा सकता है? भारत में आपातकाल नहीं लगाया जा सकता है राष्ट्रपति द्वारा सरकार भंग किए जाने पर। उसके बाद देखिए कानून व्यवस्था भंग होने पर लगाया जा सकता है, युद्ध और बाहरी आक्रमण और वित्तीय संकट के दौरान भी लगाया जा सकता है, लेकिन भारत में अब तक एक बार भी वित्तीय आपातकाल नहीं लगाया गया। वित्तीय आपातकाल तीन सौ साठ में है, ठीक है। तीन सौ बावन में राष्ट्रीय आपातकाल है, तीन सौ छप्पन में जो है राष्ट्रपति शासन है राज्यों में। उसके बाद देख लीजिएगा कि संविधान का आधार मूल ढांचा परिभाषित है, तो ये परिभाषित है संसद द्वारा। उसके बाद देखिएगा कि मौलिक अधिकारों के उल्लंघन में किसी मामले की सुनवाई की जा सकती है, तो ये सुनवाई उच्चतम न्यायालय द्वारा सीधे की जा सकती है, ठीक है, उच्चतम न्यायालय द्वारा सीधे की जा सकती है। तो ऑप्शन नंबर इसका तीन जो होगा करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए, उच्चतम न्यायालय को जो है मौलिक अधिकारों का रक्षक कहा जाता है। उसके बाद देखिए भारत के संविधान में संशोधन किए जा सकते हैं संसद के द्वारा। ऑप्शन नंबर तीन जो होगा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है, तो ये जलप्रपात जो है ये वेनेजुएला में है, एंजल जलप्रपात इसका नाम है, ठीक है। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। अगर भारत में पूछा जाएगा तो जोग जलप्रपात है, जिसको कि गरसोपा भी कहा जाता है, महात्मा गांधी जलप्रपात भी कहा जाता है, शरावती नदी पर है कर्नाटक में। अगला क्वेश्चन देखिएगा, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत हैं, तो देखिए ये सिद्धांत कानून द्वारा लागू किए जाने योग्य हैं। राज्य के नीति निर्देशक तत्व को न्यायालय में चुनौती नहीं दिया जा सकता है। तो राइट आंसर हो जाएगा इसमें, बताइए, किए जाने वाले योग्य हैं लेकिन इनको चुनौती नहीं दिया जा सकता है। तो राइट आंसर देखिए ऑप्शन नंबर ए में है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा, उच्चतम घनत्व वाला राष्ट्र कौन सा है, तो ये कौन सा राष्ट्र हो जाएगा, ये हो जाएगा बांग्लादेश, ठीक है, इसमें से बांग्लादेश हो जाएगा। चलिए उसके बाद अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा, बिहार राज्य में फिल्म की दुनिया की शुरुआत करने का श्रेय किसे दिया जाता है, बताइए। तो फ्रेंड्स ये दिया जाता है किसको, महाराज भूपेंद्र नारायण सिंह को। महाराज भूपेंद्र नारायण सिंह ऑप्शन नंबर तीन में है। उसके बाद देखिए बिहार के पटना से संबंधित कौन सी कथन है, तो देखिए राइट आंसर इसमें से क्या हो जाएगा, सभी ऑप्शन को पढ़ लीजिएगा, ठीक है, बताइए। तो देखिए ये सभी के सभी ऑप्शन जो है ना सही दिए गए हैं। देखिए छोटा कर देता हूँ ताकि आपको क्लियर दिखाई दे। सभी के सभी ऑप्शन जो हैं ये सही दिए गए हैं, ठीक है। तो उपयुक्त सभी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट देख लीजिएगा कि बिहार के प्रमुख संग्रहालय और उनके स्थापना वर्ष को सुमेलित करें। अब चलिए सुमेलित करते हैं इनको एक एक करके। राजेंद्र स्मारक संग्रहालय ये पटना में है और इसका जो हो जाएगा आपका उन्नीस सौ तिरसठ हो जाएगा, ठीक है, उन्नीस सौ तिरसठ हो जाएगा। उसके बाद देखिए चंद्रधारी संग्रहालय दरभंगा में है और इसका जो स्थापना वर्ष हो जाएगा वो हो जाएगा आपका उन्नीस सौ सत्तावन। उसके बाद देखिए गया संग्रहालय गया में है और इसका उन्नीस सौ बावन हो जाएगा। उसके बाद देखिए महाराज लक्ष्मेश्वर सिंह संग्रहालय दरभंगा, ये आपका हो जाएगा उन्नीस सौ उन्यासी, ठीक है, उन्नीस सौ उन्यासी। उसके बाद नीचे आइएगा नवादा संग्रहालय, तो नवादा संग्रहालय का हो जाएगा उन्नीस सौ चौहत्तर। गांधी संग्रहालय इसका हो जाएगा उन्नीस सौ सड़सठ, ठीक है। तो इसको आप लोग मिला लीजिएगा। देखिए पीडीएफ की चिंता नहीं करें आप, पीडीएफ टेलीग्राम पर आपको मिल जाएगा। उसके बाद देख लीजिएगा टेलीग्राम सक्सेस केंद्र के नाम से ही है। बिहार के वह मुख्यमंत्री जो सबसे अधिक अवधि तक इस पद पर रहे थे, तो ये श्री कृष्ण सिंह थे। ऑप्शन नंबर दो राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। उन्नीस सौ छियालीस से लेकर के उन्नीस सौ इकसठ तक ये रहे थे। उसके बाद देखिएगा कि बिहार के किसी भी आंचलिक भाषा में बनने वाली पहली फिल्म कौन सी थी, तो ये फिल्म कौन सी थी, हे गंगा मैया तो हे पियरी चढ़ीबो, ठीक है, ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा। उसके बाद देखिए यहाँ से साइंस का क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है। निम्नलिखित में से कौन उभय विस्थापन प्रतिक्रिया है, तो इसमें से जो उभय विस्थापन हो जाएगा, देखिए यहाँ पर क्या हुआ है, एन ए टू जो है ना, यहाँ आकर के इसको बेरियम जो है, ये बेरियम ये प्रतिस्थापित कर दिया है। देखिए N A two S O four, यहाँ भी देखिए बी एस ओ फोर है और एन ओ जो है इधर आ गया है क्लोरीन वाले साइड में, तो ये हो जाएगा दूसरा, इसको विस्थापन कहा जाता है। उसके बाद और भी देखिए दूसरा तो हो ही जाएगा, उसके बाद और भी देखिएगा इसमें तो और, और नहीं है को, तो केवल दूसरा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा, यहाँ कूट से आंसर बताना है। उसके बाद देखिएगा कि सिल्वर को खुली हवा में रखने पर इसकी सतह काली पड़ जाती है, इसके लिए कौन वायुमंडलीय गैस जवाबदेह है, तो यह गैस कौन सी है, तो ये एच टू एस है, हाइड्रोजन सल्फाइड, ठीक है, H two S hydrogen sulphide है। उसके बाद देखिएगा कि रदरफोर्ड का जो अल्फा कण प्रकीर्णन का प्रयोग किसकी खोज से संबंधित है, तो ये परमाणु के नाभिक की उपस्थिति की खोज की, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा न्यूक्लियस से। उसके बाद देखिएगा कि गंधक सल्फर के 16 ग्राम में अणुओं की संख्या की गणना करें, तो देखिए ये यहाँ पर देखिए एस एट है, है ना। अब क्या करना है आपको, 16 ग्राम कहा गया है, तो सबसे पहले तो इसका आप निकाल लीजिए, तो ये आठ गुना बत्तीस हो जाएगा, सल्फर का बत्तीस होता है तो ये दो सौ छप्पन हो जाएगा। इसका टोटल कितना हो जाएगा, दो सौ छप्पन। अब सोलह ग्राम का करा है तो सोलह बटा दो सौ छप्पन, और ये आपको यहाँ पर अवोगाद्रो नंबर पता है ना कितना होता है, six point zero two into ten to the power twenty three. इसको जब सॉल्व कीजिएगा तो ये आंसर निकल के आ जाएगा three point seven six into ten to the power twenty two. अगला क्वेश्चन देखिएगा कि एक एथलीट एक वृत्तीय पथ पर जिसका व्यास 200 मीटर है 40 सेकंड में पूरा करता है, 2 मिनट 20 सेकंड के पश्चात उसका विस्थापन होगा। बताइए, उसका विस्थापन पूछा गया है। तो देखिए कुल समय आपको निकाल लेना है पहले। तो सबसे पहले आप देख लीजिएगा यहाँ पर, यहाँ देखिए 2 मिनट 20 सेकंड, तो 2 मिनट को सबसे पहले तो आप क्या करेंगे, इसको कर दीजिए आप पहले सेकंड में बदल दीजिए तो 120 हो जाएगा और 20 सेकंड ये 240 सेकंड हो जाएगा, सॉरी साढ़े दो, साढ़े दो ना एक सौ बीस और बीस एक सौ चालीस सेकंड हो जाएगा, एक सौ चालीस सेकंड हो जाएगा। अब देखिए उसके बाद देखिए कि वित्तीय पथ जिसका व्यास 200 मीटर है 40 सेकंड में पूरा करता है, 200 मीटर 40 सेकंड में पूरा करता है, तो चक्कर का संख्या पता चल गया ना कितना स्पिन कर रहा है, तो 140 और बटा आप 40 कर दीजिएगा तो ये आपका आ जाएगा 3.5, ठीक है। अब देखिए ए से प्रारंभ करता है, कहीं से स्टार्ट किया होगा, मान लीजिए ए से प्रारंभ करता है और 3.5 चक्कर के बाद वह बी पर पहुंचता है। कहाँ पर पहुंचता है, बी पर पहुंचता है, चक्कर लगा करके ये आया बी पर, यहाँ पर बी पर। तो विस्थापन पूछा गया, तो विस्थापन कितना हुआ, यहाँ से यहाँ तक हुआ ना उसका विस्थापन, तो ये विस्थापन कितना हो जाएगा, 200 मीटर हो जाएगा। तो राइट आंसर यहाँ देखिए 200 मीटर कहाँ दिया गया है, 200 मीटर दिया गया है, ठीक है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा कि 500 ग्राम का एक हथौड़ा 500 मीटर प्रति सेकंड की गति से एक कील पर वार करता है, तो कील हथौड़ा को 0.01 सेंटीमीटर में रोकता है, सेकंड में, सेंटीमीटर नहीं सेकंड में रोकता है। कील द्वारा हथौड़ा पर लगाया गया बल कितना है बताइए। तो देखिए इसको आप लोग सॉल्व कर लीजिएगा, इतना सॉल्व करूंगा वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। ये हो जाएगा माइनस पच्चीस सौ सॉरी पच्चीस सौ न्यूटन हो जाएगा। ऑप्शन नंबर 2 जो होगा इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। सॉल्यूशन मैं दे दूंगा आपको टेलीग्राम पर। उसी प्रकार से इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो आपका ऑप्शन नंबर इसमें 3 हो जाएगा, 420 वाट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा 68 जो है इसका हो जाएगा के इक्वल टू सिक्स हो जाएगा, के का वैल्यू 6 हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए समान रूप से सीधी सड़क पर स्थिर गति से दौड़ने वाली कार के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो इसमें से सत्य कथन बताना है आपको, सभी ऑप्शन देख लीजिएगा। तो इसमें से जो सही हो जाएगा कार का वेग निरंतर परिवर्तित होता रहेगा, ऑप्शन नंबर 4 हो जाएगा। उसके बाद देखिए समुद्री जीव के स्वास्थ्य का निर्धारण करने हेतु किसे मापा जाता है?
तो ये मापा जाता है घुलनशील जल में जो घुलनशील ऑक्सीजन है उनको, ठीक है। उसके बाद देखिएगा कि निम्न में से क्या प्रकाश के वायुमंडलीय अपवर्तन का परिणाम नहीं है, तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका अपवर्तन का परिणाम, सूर्य का आकाश में अपने वास्तविक ऊंचाई से ज़्यादा ऊंचाई पर देखना, ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा राइट आंसर। उसके बाद देखिएगा कि acetylene ethyne C two H two gas oxygen की उपस्थिति में जल करके कार्बन डाइऑक्साइड का निर्माण करती है। इस प्रतिक्रिया को दर्शाने के लिए निम्नलिखित में से संतुलित रासायनिक अभिकरण कौन सा है। अब ये संतुलित आपको बताना है, मतलब कौन सा बैलेंस्ड है, तो बैलेंस्ड है इसमें से दूसरा नंबर बैलेंस, एक बार आप चेक कर लीजिएगा, सभी तरफ समान होना चाहिए, अगर हाइड्रोजन जितना इधर है उतना ही इधर होना चाहिए। उसके बाद देखिएगा कि हाइड्रोलिक प्रेस किसका उपयोग करता है, तो हाइड्रोलिक ब्रेक प्रेस ये सभी पास्कल के सिद्धांत पर, ठीक है। चलो उसके बाद देखिएगा कि एम एल टी और यहाँ पर देखिएगा ये जो है एम एल टी और यहाँ पर माइनस थ्री दिया गया ऊपर में, ठीक है, इनवर्स में है, किसके अनुरूप है, तो ये आपका क्या हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा बल का, ठीक है, बल का हो जाएगा। चलिए उसके बाद अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि क्या घटित होने पर सहज परिवर्तन होता है, तो एंट्रोपी की गणना और माप का संबंध जो है ऊष्मा प्रौद्योगिकी के क्षेत्र से होता है, और एंट्रोपी और तापीय धारिता संयुक्त रूप से एक नई मात्रा का निर्माण करती है जिसे मुक्त ऊर्जा कहा जाता है। तो ये मुक्त ऊर्जा की कमी हो जाएगी, ठीक है। चलो उसके बाद देख लीजिएगा कि सभी युग्म, सही युग्म रसायन एवं उसका रासायनिक सूत्र का चयन करें। अब देखिए प्लास्टर ऑफ पेरिस का, तो नीचे आइए, प्लास्टर ऑफ पेरिस का फॉर्मूला दिया गया है C S O four into half H two O, ये मैंने बताया था आपको। उसके बाद आ जाइएगा जिप्सम का, जिप्सम का टू एच टू ओ होता है, जिप्सम का टू एच टू ओ होता है। उसके बाद देख लीजिएगा विरंजक चूर्ण C A C C O C L two होता है विरंजक चूर्ण का, और बुझा चूना, तो ये कैल्शियम हाइड्रोक्साइड होता है सी ए ओ एच का होल टू। तो अब आप लोग मिला लीजिएगा इसको, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए, जब कोई दौड़ती हुई कार अचानक रुक जाती है तो यात्री आगे की ओर झुक जाता है, किसके कारण से, तो ये होता है गति के जड़त्व के कारण से। और जब गाड़ी खुलती है अचानक तो आप पीछे की तरफ होते हैं, ये विराम का जड़त्व होता है। चलिए उसके बाद देखिएगा, ये देखिए पूछा गया है कि इसमें निकिल का ऑक्सीकरण संख्या क्या है, इसमें निकिल का ऑक्सीकरण संख्या, तो इसमें निकिल का ऑक्सीकरण संख्या शून्य हो जाएगा, ठीक है, कितना हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। चलिए उसके बाद नेक्स्ट देख लीजिएगा, अगला देख लीजिए कि लोहे में जंग लगना क्या है, तो यह एक रासायनिक परिवर्तन है, तो जंग लगना एक रासायनिक परिवर्तन है, तो और जंग लगने से लोहे की भार बढ़ जाती है। रेडियोधर्मी तत्व किसका उत्सर्जन करते हैं, ये क्वेश्चन मैंने कराया है, अल्फा बीटा गामा का, ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा। एड्स के विषाणु किसे नष्ट कर देते हैं? तो एड्स के विषाणु जो हैं ये नष्ट कर देते हैं लिम्फोसाइट को, ठीक है फ्रेंड्स। तो राइट आंसर हो जाएगा option number A, option number एक लिम्फोसाइट। पोलियो का नैमित्तिक जीव क्या है? पोलियो वायरस से होता है ना, ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स, ध्यान रखेंगे ये वायरस से होता है। उसके बाद अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा, मिलान करना है। अब देखिए एनाफिलिस जो मच्छर है इसके काटने से क्या हो जाएगा? एनाफिलिस के काटने से मलेरिया होता है, ठीक है, मादा एनाफिलिस के। उसके बाद देखिए जो क्यूलेक्स मच्छर है, क्यूलेक्स के काटने से क्या होता है? तो क्यूलेक्स के काटने से फैलेरिया होता है, ठीक है। रेत की मक्खी जो है इसको काटने से कालाजार होता है और सीसी मक्खी के काटने से नींद की बीमारी होती है। क्लियर हो गया ना, आप समझ गए होंगे ना। देखिए एनाफिलिस के काटने से क्या हो जाएगा? एनाफिलिस के काटने से आपको हो जाएगा मलेरिया, मादा एनाफिलिस। उसके बाद देख लीजिएगा क्यूलेक्स के काटने से फलेरिया हो जाएगा। उसके बाद देखिए रेत मक्खी से हो जाएगा आपका, रेत मक्खी से क्या हो जाएगा? कालाजार हो जाएगा और सीसी मक्खी से नींद की बीमारी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि एक पीढ़ी से अगली पीढ़ी को अनुवांशिक जानकारी का अंतरंग अंतरण होता है, तो ये कौन करता है? तो ये डीएनए करता है, तो डीएनए हो जाएगा राइट आंसर इसका। देखिए डीएनए द्वारा होता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि सन लैब जावा कार में आपकी कार का नेटवर्क बाहरी दुनिया से जोड़े रखने के लिए किस प्रौद्योगिकी का प्रयोग किया जाता है? कंप्यूटर से संबंधित है, तो ये आपका हो जाएगा अंतःस्थित अंतःस्थापित, ठीक है, ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। उसके बाद देखिए कार्बन डाइऑक्साइड की इलेक्ट्रॉन डॉट संरचना पूछा गया है, तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार में, ठीक है, ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा, इसमें पूछा गया है दो परिपथ दिया गया, एक परिपथ ए है और एक परिपथ बी है। ये वाला देखिए ए परिपथ है। अब देखिए इसमें जो है परिपथ में की जुड़ा हुआ नहीं है, इसमें की जुड़ा हुआ नहीं है, तो यानी कि इसमें क्या हो जाएगा, धारा प्रवाह जीरो हो जाएगा, हो जाएगा ना। अब इसमें आइए, इसमें की जुड़ा हुआ है, देखिए इसमें की जुड़ा हुआ है, तो इसमें की जुड़ा हुआ है तो I equal to कितना होता है, धारा प्रवाह I equal to V by R होता है। वोल्टेज कितना दिया गया है, वोल्टेज यहाँ पर दिया गया है थ्री वोल्ट और आर कितना है, थ्री आर है, यानी कि एक हो जाएगा एम्पियर, पहले में जीरो हो जाएगा और इसमें एक एम्पियर। आइए ऑप्शन में देखते हैं, जीरो एम्पियर हो जाएगा ए में और एक एम्पियर बी में, ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा। उसके बाद देखिए ये पिंड दिया गया है और पिंड का देखिए पहला एम वन है और ये एम टू है, बीच में डिस्टेंस दिया गया है, इसका बाहर दिया गया है, इसका बाहर दिया गया है और बीच का डिस्टेंस दिया गया है। तो पूछा गया है आपसे नीचे कि गुरुत्वाकर्षण बल क्या होगा, तो ये तो फॉर्मूला आपको पता है ना कि एफ इक्वल टू क्या होता है, जी Gravitational constant M one into M two upon R square, यानी कि बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है, अपना पढ़ा होगा। जी का वैल्यू यहाँ पुट कर दीजिए आप, या फिर जी ऑप्शन में देख लीजिए, जी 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 दिया गया है, ठीक है। चलिए, तो आपसे जी ही पूछा गया है, गुरुत्वाकर्षण बल पूछा गया है, तो आप क्या करेंगे, जी इधर आ जाएगा, जी जब इधर आ जाएगा तो ये कितना हो जाएगा बताइए, पहले आप उसी प्रकार से सॉल्व कर लीजिएगा। F equal to G into M one into M two upon R square. अब देखिए एम वन कितना दिया, थ्री एम वन दिया गया है और M two three M two दिया गया है, और बीच का दूरी जो है टू डी स्क्वायर यानी कि फोर डी स्क्वायर हो जाएगा। अब देखिए ये कितना हो जाएगा, तीन टी आई नौ एम कितना हो जाएगा, एम वन एम टू हो जाएगा, तीन टी आई नौ एम वन एम टू हो जाएगा, बटा नीचे कितना हो जाएगा, चार डी स्क्वायर हो जाएगा, चार डी स्क्वायर हो जाएगा। अब उधर जाएगा तो नौ बटा चार एफ हो जाएगा, हो जाएगा ना, तो नौ बटा चार एफ देख लीजिए कहाँ पर दिया गया, नौ बटा चार एफ ऑप्शन नंबर तीन में दिया गया है। उसके बाद देखिए नोड तथा संलग्न एंटी नोड के मध्य दूरी तीस सेंटीमीटर है, तो तरंग कितनी दीर्घ होगी, तो ये पूछा गया है कितनी दीर्घ होगी। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ से आप निकाल सकते हैं एंटी नोड के बीच की दूरी लैम्डा अपॉन फोर हो जाएगा, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा, लैम्डा अपॉन फोर थर्टी हो जाएगा। उसके बाद अब लैम्डा इक्वल टू कितना हो जाएगा, चार गुना तीस एक सौ बीस सेंटीमीटर हो जाएगा, एक सौ बीस सेंटीमीटर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर तीन जो होगा इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है कि रेलवे मार्ग में दो पटरियों की एक सिरे दूसरे सिरे तक उनके बीच का अंतराल छोड़ना इसलिए आवश्यक होता है क्योंकि, तो क्यों होता है, तो क्योंकि ग्रीष्म काल में ये विस्तार होता है इनका, ठीक है, जो पटरी है तो विस्तारण से होने वाली दुर्घटनाओं को रोका जा सकता है। उसके बाद देखिए यहाँ मैथ के क्वेश्चन यहाँ से शुरू हो रहा है। मैथ के क्वेश्चन का मैं आंसर आपको टेलीग्राम पर दे दूंगा, वैसे इनका आंसर मैं यहाँ पर फटाफट आपको बता दे रहा हूँ, ठीक है। ये 91 का हो जाएगा पहला नंबर। उसके बाद चलिए 92 का देख लीजिएगा, 92 का हो जाएगा तीसरा नंबर, ठीक है फ्रेंड्स। 94 का देखिएगा, 92 का 93 का देख लीजिए, 93 का भी तीसरा नंबर हो जाएगा। 94 का देखिएगा, 94 का भी तीसरा, 94 का हो जाएगा आपका, इसका भी तीसरा हो जाएगा, यानी कि तीन आंसर हो जाएगा। 95 का देख लीजिए, 95 का यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है, 95 का 4 हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स, 95 का 4 हो जाएगा। उसके बाद देखिए 96 का, तो 96 का 3 हो जाएगा। 97 का, 97 का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा, पहले आप क्वेश्चन पढ़ लीजिए एक बार, तो 97 का जो है ये ऑप्शन नंबर 4 हो जाएगा। 98 का, 98 का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर 2 हो जाएगा। 99 का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर 4 हो जाएगा। और नाइन्टी, 99 का हो जाएगा आपका फाइव वाई स्क्वायर, हाँ ये हो जाएगा, प्लस एक्स स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। और 100 का देख लीजिएगा, आखिरी क्वेश्चन है, 100 का जो करेक्ट आंसर फ्रेंड्स हो जाएगा वो हो जाएगा चार पूर्णांक चार बटा पाँच, ठीक है।
यहाँ पर दो। तो फ्रेंड्स प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा।